नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का TAIYARI JEET KI चैनल पर। इस वीडियो में हम POLITY राजव्यवस्था के कुछ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन करेंगे। प्रश्नों का लेवल थोड़ा कठिन है, आपको देखने को और साथ ही साथ समझने को मिलेगा कि अगर प्रश्न थोड़े कठिन हुए तो उनका स्वरूप किस तरीके से रहेगा। जी हाँ, कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं और जब पेपर ख़त्म हो जाएगा तो मैं हर चैप्टर पर इसी तरीके के क्वेश्चंस पूरी तरीके से तैयार कराऊंगा। सिंपल क्वेश्चन, कठिन क्वेश्चन सभी तरीके से आपको पता होने चाहिए ताकि पेपर में कैसा भी प्रश्न घुमा कर कर पूछे आपको उसका उत्तर पता हो। पहला प्रश्न देखिए, संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों पर विचार करें। सर्वप्रथम प्राचीन भारत में इसकी अवधारणा मौर्य साम्राज्य में दिखाई पड़ती है। कथन एक। कथन दो, भारत के संविधान में यह राज्य के नीति निदेशक तत्वों का हिस्सा है। कथन तीन, संविधान का अनुच्छेद 40 पंचायतों के गठन का प्रावधान करता है। यहाँ पर कौन से कथन सही हैं? इस तरीके से कूट हो सकता है, सभी सही है, केवल एक और दो कथन सही है, एक दो तीन कथन सही है, या फिर केवल एक कथन सही है। तो ऑप्शन इस तरीके से हो सकते हैं और ये स्टेटमेंट के रूप में पूछा गया प्रश्न है। तो आपको पता होना चाहिए ग्राम पंचायतों से संबंधित संविधान संशोधन 73वां है। भारत के संविधान में अनुच्छेद 40 के तहत पंचायतों का गठन किया गया है। सर्वप्रथम जो इसकी अवधारणा है वो हमें प्राचीन भारत में चोल साम्राज्य में दिखाई पड़ती है। पंचायतों की जब भी बात होगी तो यानी कि शक्ति का विकेंद्रीकरण की बात हो रही है और शक्ति का विकेंद्रीकरण हमें चोल साम्राज्य में दिखाई देता है। पूछा गया प्रश्न है। और ये जो दूसरा फैक्ट है कि ये राज्य के नीति निदेशक तत्व का हिस्सा है। जी हाँ, राज्य के नीति निदेशक तत्व कल्याणकारी राज्य की बात करता है भारत को। और ये जो नीति निदेशक तत्व है ये कहाँ के संविधान से लिया गया है? ये आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। तो यहाँ पर केवल दो कथन सही हैं। भारत के संविधान में यह राज्य के नीति निदेशक तत्वों का हिस्सा है। संविधान का अनुच्छेद 40 पंचायतों के गठन की बात करता है। 73वां संविधान संशोधन पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। और जो पहला स्टेटमेंट है वो गलत है, चोल साम्राज्य से संबंधित है। दूसरा प्रश्न देखिए जरा, राष्ट्रीय अनुसूचित आयोग का गठन देश के राष्ट्रपति करते हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति जनजाति आयोग का गठन देश के राष्ट्रपति करते हैं। दूसरा कथन है, इसका गठन अनुच्छेद 335 के अधीन किया गया है। इसके अध्यक्ष का कार्यकाल व सेवा शर्तें संसद तय करती है। अब यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं। अगर पेपर सरल बनाना हुआ तो सीधा-सीधा वो पूछेगा कि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति जनजाति आयोग किस आर्टिकल के तहत गठित किया जाता है। ऑप्शन में अनुच्छेद 335, 336, 337, 338, इस तरीके से ऑप्शन होगा, आपको जवाब देना होगा। लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा घुमा करके पूछा तो इस तरीके से पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग का गठन कौन करता है, तो ये देश के राष्ट्रपति करते हैं, बिल्कुल सही बात है। इसका गठन अनुच्छेद 338 के तहत किया जाता है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का 338, जनजाति आयोग का गठन 338 क के तहत। तो यहाँ पे दूसरा स्टेटमेंट गलत है, आर्टिकल पता होना चाहिए 338, याद रखिएगा 338, और जनजाति आयोग 338 क, ठीक है। स्टेटमेंट तीन है, इसके अध्यक्ष का कार्यकाल और सेवा शर्तें संसद तय करती है। तो संसद तय नहीं करती हैं, राष्ट्रपति तय करते हैं। तो यहाँ पर केवल एक सही है। प्रश्न अगर कठिन हुआ तो इस तरीके से हो सकता है। UPPCS ने तो पूरी तरीके से इसी तरह का ट्रेंड अपना लिया है। खंड शिक्षा अधिकारी में भी कुछ प्रश्न आपको इस तरीके से देखने को मिल सकते हैं, भूगोल, POLITY, साइंस, तो अपना कंसेप्ट तैयार करके चलिएगा। यहाँ पे देखिए सीधा प्रश्न पूछा गया है डायरेक्ट, भारत के राष्ट्रपति की शक्तियां किस प्रकार की शासन प्रणाली का उदाहरण है? अध्यक्षात्मक लोकतंत्र, उत्तरदायी शासन, गणतंत्रात्मक लोकतंत्र, प्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो सही जवाब है पहले तो यहाँ पे जो हमारे देश के राष्ट्रपति हैं वो उदाहरण प्रस्तुत करते हैं गणतांत्रिक लोकतंत्र का। इसका मतलब है कि जो हमारे देश के राष्ट्रपति हैं वो चुने जाते हैं, लेकिन उनकी जो कार्यवाहियाँ हैं वो देश के प्रशासन में केवल उनके नाम से काम चलता है, प्रत्यक्ष रूप से वो भागीदार नहीं है। व्यवहारिक रूप से सभी कार्यपालिक शक्तियाँ जो हैं हमारे देश के प्रधानमंत्री में निहित हैं। जितने भी बड़े फैसले हैं वो प्रधानमंत्री और उनकी कैबिनेट लेती है, तो इसलिए अध्यक्षात्मक लोकतंत्र नहीं कहा जाएगा, इसको कहा जाएगा गणतंत्रात्मक लोकतंत्र, क्योंकि जनता का प्रतिनिधि है देश का प्रधानमंत्री। अगर अमेरिका की बात की जाए तो अमेरिका में अध्यक्षात्मक लोकतंत्र है, वहाँ पे हैं डोनाल्ड ट्रंप, जो कि हर डिसीजन ले सकते हैं राष्ट्र के संदर्भ में, लेकिन यहाँ पर प्रधानमंत्री लेते हैं। तो अंतर आप समझ रहे होंगे। प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है स्विट्जरलैंड, जहाँ पर एक ही बड़े से ग्राउंड में पूरे देश की जनता आ जाती है, अपना मत देती है और एक व्यक्ति को सिलेक्ट कर लेते हैं और वो देश का राष्ट्रपति होता है। तो ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र का जो है वहाँ पे उदाहरण है। चलिए, तो याद समझ में आ गया होगा अध्यक्षात्मक लोकतंत्र का अंतर क्या है, गणतंत्रात्मक लोकतंत्र क्या है। चलिए, एक प्रश्न जो है कई बार पूछा गया है, मंत्री परिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होते हैं किसके प्रति? देश की जनता के प्रति, राष्ट्रपति के प्रति, संसद के प्रति, लोकसभा के प्रति। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही जवाब होगा लोकसभा के प्रति, ऑप्शन डी। यदि मंत्रिपरिषद के किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित हो जाए तो उस केस में क्या होगा? उस केस में पूरी की पूरी सरकार गिर जाएगी, प्रधानमंत्री को त्यागपत्र देना पड़ सकता है। क्वेश्चन बना हुआ है इस पे स्टेटमेंट के रूप में UPPCS में, मेंस में। दरअसल मैं कुछ सोच रहा हूं दोस्तों, जब ये एग्ज़ाम थोड़ा हो जाए तो इसके बाद मैं UPPCS के मेंस के क्वेश्चंस की आंसर राइटिंग करके दिखाऊंगा अपने स्क्रीन पर, और इससे आपका अभ्यास भी हो जाएगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि इस तरीके की जो पहल है वो आपको पसंद आएगी या नहीं, क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तो हम लगातार प्रैक्टिस करते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ मेंस की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अंतिम रूप से सिलेक्शन के लिए जो आप मेंस की में आंसर राइटिंग करते हैं उस पर सारा दारोमदार होता है। तो मेंस की आंसर राइटिंग की सीरीज़ मैं जल्दी स्टार्ट करने वाला हूं, एक बार एग्ज़ाम हो जाए। ये क्वेश्चन देखिए, लोकसभा के स्पीकर को शपथ कौन दिलाता है? लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, उनको शपथ कौन दिलाता है? देश के राष्ट्रपति, लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश, प्रधानमंत्री, कोई नहीं। तो सबसे पहले ये प्रश्न दो बार पूछा गया, एक बार लोकसभा के प्रोटेम स्पीकर को देखे, एक बार ऑप्शन में ये नहीं था। तो सबसे पहले तो इसका सही जवाब होगा कोई शपथ की व्यवस्था नहीं है, सिर्फ प्रोटेम स्पीकर जिस तरीके से लोकसभा के सभी मंत्रियों को शपथ दिलाते हैं, सदस्यों को, ठीक उसी तरीके की शपथ जो है लोकसभा के अध्यक्ष को भी दिलाई जाती है। तो ऑप्शन में ज़रूर ध्यान दीजिएगा, अगर प्रोटेम स्पीकर नहीं है तो आपको क्लिक करना है कोई नहीं पर, क्योंकि इसके लिए कोई अलग से शपथ की व्यवस्था नहीं है। जिस तरीके से सभी सदस्यों को शपथ दिलाई जाती है, ठीक उसी तरीके से जो है लोकसभा के अध्यक्ष को भी शपथ दिलाई जाती है, क्योंकि लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है वो लोकसभा के मेंबर्स में से ही चुना जाता है। और प्रोटेम स्पीकर क्या होता है? ये एक वरिष्ठ नागरिक होता है लोकसभा का, जो नए आने वाले व्यक्तियों को शपथ दिलाता है लोकसभा में एक समय के लिए। लोकसभा का जो स्पीकर है वो अपना त्यागपत्र किसको देगा? उपाध्यक्ष को। और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देगा? लोकसभा स्पीकर को।
योजना आयोग पर कई सारे प्रश्न बने हैं। चूंकि योजना आयोग अब हट चुका है, अब आ गया है नीति आयोग। नीति आयोग कोई भी रिपोर्ट जारी करती है तो वो करंट अफेयर के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको मत छोड़िएगा। तो यहाँ पे नीति आयोग से संबंधित प्रश्न डाला गया है, चार स्टेटमेंट हैं। यह एक संवैधानिक निकाय है, यह एक वैधानिक निकाय है, इसके अध्यक्ष देश के प्रधानमंत्री होते हैं, इसका गठन 1 जनवरी 2015 को किया गया। यहाँ पर कौन सा स्टेटमेंट गलत है? क्वेश्चन नंबर सात का सही जवाब होगा यह एक संवैधानिक निकाय है। यह स्टेटमेंट गलत है। संवैधानिक निकाय उस निकाय को कहा जाता है, संस्था को कहा जाता है जिसका वर्णन संविधान में दिया गया हो किसी आर्टिकल के तहत, किसी अनुच्छेद के तहत। चूंकि 1 जनवरी 2015 को प्रधानमंत्री केंद्रीय मंत्रिमंडल की प्रस्ताव पर नीति आयोग का गठन किया गया, तो यह एक वैधानिक संस्था हुई प्रस्ताव पारित करके। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? देश के प्रधानमंत्री। इंपॉर्टेंट है। अभी तक जो क्वेश्चन बने हैं नीति आयोग पर वो इसी तरीके से बना हुआ है। डायरेक्ट भी पूछ सकता है कि इसका गठन किस वर्ष किया गया, जिस तरीके से योजना आयोग के संदर्भ में पूछे जाते आ रहे हैं। तो 1 जनवरी 2015 याद रखिएगा डेट। भारतीय संविधान की संघीय विशेषताएं निम्न में से कौन सी हैं? हमारे देश के संविधान की संघीय विशेषताएं बतानी है आपको। अध्यक्षात्मक प्रणाली, इकहरी नागरिकता, सामूहिक जिम्मेदारी, द्विसदनीय विधायिका। सही जवाब क्या होगा? यहां पर सही जवाब है अध्यक्षात्मक प्रणाली तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ गणतंत्रात्मक प्रणाली है। इकहरी नागरिकता, जी हाँ इकहरी नागरिकता है। सामूहिक जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि ये सिर्फ लोकसभा पर लागू होती है। द्विसदनीय विधायिका ये सही है। तो यहाँ पर होगा केवल दो और चार। इस तरह के प्रश्नों के लिए आपको तैयार रहना है परीक्षा के में। संविधान में राज्यपाल का पद एक संवैधानिक पद है, साथ ही साथ प्रसाद पर्यंत है। राज्यपाल का पद संवैधानिक और प्रसाद पर्यंत है। उसका त्यागपत्र किस पर निर्भर करेगा? ऑप्शन है राष्ट्रपति पर, प्रधानमंत्री पर, संवैधानिक रूप से राष्ट्रपति पर, लेकिन व्यवहारिक रूप से प्रधानमंत्री पर, या फिर संसद पर। तो राज्यपाल जो पद की शपथ लेता है वो प्रसाद पर्यंत के रूप में लेता है। उसका पद संवैधानिक तो है लेकिन वो राष्ट्रपति पर निर्भर करता है। तो प्रधानमंत्री की सलाह पर त्यागपत्र मांग सकता है राष्ट्रपति जब चाहे, स्वविवेक के आधार पर। इसी का मतलब होता है प्रसाद पर्यंत। तो यहाँ पे सी ऑप्शन होगा।
राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद का निपटारा अंतिम रूप से किसके द्वारा किया जाएगा? और ये एक संवैधानिक मामला हुआ। संसद द्वारा, लोकसभा द्वारा, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा, सर्वोच्च न्यायालय और हाईकोर्ट दोनों के द्वारा। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवादों का निपटारा करने का अंतिम प्राधिकार संविधान द्वारा किसको बनाया गया है? सही जवाब है सर्वोच्च न्यायालय को, एकमात्र संस्था सर्वोच्च न्यायालय। जी हाँ, संविधान ने बनाया है। निर्वाचन आयोग भी इसका फैसला नहीं कर सकता, ना संसद, ना लोकसभा, ना हाई कोर्ट, सिर्फ और सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय। और ये उसका मूल अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय का। सर्वोच्च न्यायालय के भी कई तरह के अधिकार हैं, मूल अधिकार, अपीलीय अधिकार, अभिलेखीय अधिकार। तो सबसे नंबर वन पर अधिकार है सर्वोच्च न्यायालय का। ये पूछा गया प्रश्न है, पता होना चाहिए। निम्न कथनों पर विचार करें, कौन सा कथन सही नहीं है? कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला देश के राष्ट्रपति करते हैं। लोकसभा में लाने से पहले राष्ट्रपति की मंजूरी अनिवार्य है, धन विधेयक के संदर्भ में बात की जा रही है। भारत की संचित निधि से संबंधित कोई भी व्यय, किसी भी प्रकार का व्यय धन विधेयक के अंतर्गत आता है, धन विधेयक की परिभाषा के अंतर्गत आता है आर्टिकल 110 के तहत। धन विधेयक प्रस्ताव पारित ना होने पर देश के प्रधानमंत्री को त्यागपत्र देना पड़ सकता है। ऑप्शन ई, राज्यसभा इसमें कोई संशोधन नहीं कर सकती। तो यहाँ पर पांच स्टेटमेंट दिए हैं। इस तरह के प्रश्नों के लिए आपको तैयार रहना चाहिए। इससे ज़्यादा कठिन प्रश्न तो UPSC में भी नहीं पूछा जाता है। जी हाँ, अगर आप बेसिक से तैयार तैयारी करते हैं तो देश की बड़ी से बड़ी परीक्षाएं जो हैं क्लियर कर सकते हैं, कोई कठिनाई नहीं होगी। सिर्फ डायरेक्ट फैक्ट्स वाले क्वेश्चंस को मत देखें, क्वेश्चन के ऊपर जितनी ज़्यादा नॉलेज आप बढ़ा सकें उतना बेहतर। इसको मैं थ्री डी डायमेंशनल तरीके से पढ़ने की तकनीक बताता हूँ। मैं अपने हर सब्जेक्ट को इसी तरीके से तैयार करता हूँ कि किसी भी प्रश्न को अगर तैयार करें तो उस प्रश्न से जुड़े हुए जितने भी फैक्ट्स आपको पता चलें उतना बढ़िया, क्योंकि एग्जाम में किस फैक्ट को जोड़ करके प्रश्न वो पूछ लेगा कुछ नहीं कहा जा सकता। अब यहाँ पे धन विधेयक पर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखेंगे तो कई सारे प्रश्न डायरेक्ट भी मिलेंगे, स्टेटमेंट के रूप में भी मिलेंगे। तो धन विधेयक इंपॉर्टेंट जो है टॉपिक है, पता होना चाहिए आपको। कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला केवल और केवल लोकसभा का अध्यक्ष करता है। लोकसभा में लाने से पहले राष्ट्रपति की मंजूरी अनिवार्य है। राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद ही ये लोकसभा में आता है और केवल और केवल लोकसभा में ही सर्वप्रथम लाया जाता है, राज्यसभा में नहीं।
कोई भी व्यय, किसी भी प्रकार का व्यय अगर वो संचित निधि से संबंधित है, भारत की संचित निधि से, तो वो धन विधेयक कहलाता है। ये भी बात बिल्कुल सही है। धन विधेयक जब लोकसभा से पारित हो जाता है तो उसको राज्यसभा में भेजा जाता है। राज्यसभा उसमें संशोधन तो नहीं कर सकती, लेकिन अपनी सिफारिशों के साथ भेज सकती है लोकसभा को। अब ये लोकसभा को निर्णय लेना है कि वो उसकी सिफारिशों को माने और उसमें संशोधन करे या ना करे। पूर्णतः एकाधिकार है लोकसभा का धन विधेयक के संदर्भ में। इसीलिए कहा जाता है कि राज्यसभा की शक्तियां धन विधेयक के संदर्भ में तुलनात्मक रूप से काफ़ी सीमित है। राज्यसभा केवल चौदह दिनों के लिए ही धन विधेयक को अपने पास रोक सकती है। उसके बाद भी अगर वो नहीं लौटाती है लोकसभा को धन विधेयक बिल, तो पारित माना जाएगा और ऐसा माना जाएगा कि राज्यसभा ने अपनी स्वीकृति दे दी है, भले ही वो अपने पास रोक के रखे। तो यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि धन विधेयक के संदर्भ में केवल और केवल सर्वशक्तिशाली कौन है? लोकसभा। तो यहाँ पे अंतिम स्टेटमेंट भी सही है कि राज्यसभा कोई संशोधन नहीं कर सकती, वो सिर्फ सिफारिशें कर सकती हैं, जिसको मानना ना मानना लोकसभा पर निर्भर है। वो भी सिर्फ चौदह दिनों के लिए अपने पास रोक सकती है, उसके बाद स्वतः पारित मान लिया जाएगा क्योंकि लोकसभा ने इसे पारित कर दिया है। और राष्ट्रपति धन विधेयक को कभी भी पुनर्विचार के लिए लौटा नहीं सकते क्योंकि उनकी स्वीकृति पहले ही दी जा चुकी है और ये केवल धन विधेयक के मामले में ही होता है। तो धन विधेयक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार प्रश्न बन चुके हैं प्रीवियस ईयर में, इसको याद रखिएगा। और ये भी बात सच है कि धन विधेयक अगर पारित ना हो तो देश के प्रधानमंत्री को त्यागपत्र भी देना पड़ सकता है। UPSC का प्रश्न है स्टेटमेंट के रूप में। अस्पृश्यता निवारण हेतु संसद द्वारा बनाया गया कानून कौन सा है? सबसे पहले तो आर्टिकल पता होना चाहिए। अनुच्छेद सत्रह किसी भी तरह के छुआछूत का विरोध करता है और उसका जो है उसके लिए दंड का प्रावधान करता है। यहाँ पे सिविल राइट्स संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, मकोका, राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम, अनुसूचित जाति जनजाति संरक्षण अधिनियम नाइनटीन एटी नाइन। तो अस्पृश्यता का निवारण हेतु संसद द्वारा कौन से कानून बनाए गए हैं? तो ऑप्शन ए और ऑप्शन डी, सिविल राइट संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ पचपन और अनुसूचित जाति जनजाति संरक्षण अधिनियम नाइनटीन एटी नाइन। तो यहाँ पर एक और चार सही होगा। चार स्टेटमेंट दिए हुए हैं। प्राकलन समिति को सतत मितव्ययता समिति कहा गया है। कथन बी, प्राकलन समिति में संसद के दोनों सदनों के सदस्य शामिल होते हैं। कथन तीन, यह संसद की सबसे बड़ी समिति है। कथन चार, इसका अध्यक्ष लोकसभा से होता है। तो कौन सा स्टेटमेंट गलत है?
तो प्राकलन समिति को सतत मितव्ययता समिति कहा जाता है, बिल्कुल सही बात है। कथन बी जो है वो गलत है। प्राकलन समिति में संसद के दोनों सदस्यों, दोनों सदनों के सदस्य शामिल नहीं होते हैं, केवल और केवल लोकसभा के सदस्य शामिल होते हैं। तीस, थर्टी। यह संसद की सबसे बड़ी समिति है। जनसंख्या के मामले में, सदस्यों के मामले में सबसे बड़ी समिति है, तीस सदस्य इसमें होते हैं। इसका अध्यक्ष लोकसभा से होता है। जब लोकसभा से ही सारे सदस्य हैं, तीस सदस्य, तो अध्यक्ष भी लोकसभा से ही होगा, तो ये भी बात सही है। अधिकांश प्रश्न जो बने हैं वो लोक लेखा समिति पे बने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रशासन पर विधायी नियंत्रण रखने में नंबर वन पर जो समिति आती है वो है लोक लेखा समिति। इसका काम क्या है? जो देश के नियंत्रक महालेखा परीक्षक हैं वो देश में जितनी भी बड़ी खर्च हुए होते हैं, देश की संचित निधि पर भारित व्यय होते हैं, उन सभी का एक रिपोर्ट तैयार करते हैं कि पैसा कहाँ खर्च हुआ है, सही जगह सही जगह हुआ भी है कि नहीं है। ऑडिट करते हैं उन सभी खर्चों का और उन रिपोर्ट को बना करके वो देश के राष्ट्रपति को सौंपते हैं और देश के राष्ट्रपति जो है उस रिपोर्ट को संसद के पटल पर रखवाता है दोनों सदनों में। और फिर एक समिति तैयार की जाती है जिसका नाम होता है लोक लेखा समिति। किसके द्वारा गठित की जाती है? लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा। इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? विपक्ष का नेता। हमेशा विपक्ष का नेता होता है, इस बात को याद रखिएगा। उसको वही शक्तियां प्राप्त होती हैं जो कि एक कैबिनेट मिनिस्टर को प्राप्त होती हैं। बहुत अच्छे फैसिलिटीज़ सब कुछ मिलता है जो कि एक केंद्रीय मंत्रिमंडल के मंत्री को मिलता है। ठीक उसी तरीके से विपक्ष के नेता को भी बहुत सहूलियतें मिलती हैं संसद की तरफ से। इसमें कुल सदस्य कितने होते हैं? तो कुल बाईस सदस्य होते हैं, सात सदस्य राज्यसभा से और पंद्रह सदस्य लोकसभा से। अध्यक्ष मैंने बता दिया, विपक्ष का नेता। इसका कार्य है कैग की रिपोर्ट का निरीक्षण करना। अनुच्छेद उन्नीस जो कि एक मौलिक अधिकार है, उसके संदर्भ में आपको विचार करना है कौन सा कथन सही नहीं है। तो अनुच्छेद उन्नीस वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से संबंधित है, पता होना चाहिए। सीधा सीधा स्टेटमेंट के रूप में इस तरीके से भी दे सकता है, ये आपके ऊपर है कि आपको पता होना चाहिए कि अनुच्छेद उन्नीस क्या कहता है। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। तो अनुच्छेद उन्नीस मौलिक अधिकार के संदर्भ में विचार करें कौन सा कथन सही नहीं है। तो आपको पहले पता होना चाहिए कि अनुच्छेद उन्नीस किससे संबंधित है। तो राष्ट्रीय झंडा फहराना इसमें शामिल है, शांतिपूर्ण सम्मेलन करना इसमें शामिल है, देश के किसी भी हिस्से में जाना, रहना, व्यापार करना, बसना, ये भी इसमें शामिल है। आपातकाल में ये निलंबित नहीं होता है, निलंबित, सस्पेंड नहीं होता है। तो अनुच्छेद उन्नीस क्या कहता है?
बोलने की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो देश के नागरिकों को ही केवल प्राप्त है, गैर नागरिकों को प्राप्त नहीं है। इसमें राष्ट्रीय झंडा फहराना शामिल है, बिल्कुल सही बात है। शांतिपूर्ण सम्मेलन कर सकते हैं, ये भी सही बात है। देश के किसी भी हिस्से में जाकर रह सकते हैं, बैठ सकते हैं, अपना कुछ भी व्यापार कर सकते हैं। जब हमारे देश में आपातकाल लागू हो जाते हैं तो स्वतः ही निलंबित हो जाते हैं। केवल अनुच्छेद 20 और 21 ये निलंबित नहीं होंगे किसी भी हालत में, बाकी सभी मौलिक अधिकार निलंबित हो जाते हैं स्वतः ही, जैसे ही देश में आपातकाल लग जाता है। तो स्टेटमेंट डी गलत है। चलिए, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अंतर्गत किसे संरक्षण नहीं है? नागरिकों को, प्रेस को, सोशल मीडिया को, गैर नागरिकों को। तो सही जवाब है ऑप्शन डी, गैर नागरिकों को। मौलिक अधिकार कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका के संविधान से। मौलिक अधिकारों के हनन के संदर्भ में कौन सी संस्था रिट जारी करती है? तो सर्वोच्च न्यायालय अनुच्छेद 32 के तहत, हाई कोर्ट अनुच्छेद 226 के तहत। संवैधानिक उपचारों का अधिकार भी कहा जाता है अनुच्छेद 32 को। चलिए, चार स्टेटमेंट दिया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। संविधान सभा के प्रथम अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। संविधान सभा के प्रथम स्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। संविधान सभा द्वारा भारत का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ गलत है? यहाँ पर कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है, सभी स्टेटमेंट सही हैं। ठीक है, पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा के नेतृत्व में हुई थी, जो कि अस्थायी अध्यक्ष थे। दो दिन बाद 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सर्वसम्मति से स्थायी अध्यक्ष बन गए और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत किया गया था देश के संविधान को संविधान सभा द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत मौलिक अधिकार में नहीं आता है? दैहिक सुरक्षा से संबंधित, जान से संबंधित मौलिक अधिकार, प्राणों से संबंधित मौलिक अधिकार है ये। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, सूचना का अधिकार। सूचना का अधिकार अनुच्छेद 19 के तहत वाक एवं अभिव्यक्ति के अंतर्गत आता है।
स्वास्थ्य का अधिकार इसमें शामिल है। शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 21 के तहत आता है। स्वच्छ वातावरण का अधिकार जो है अनुच्छेद 21 में आता है। खंड शिक्षा के अधिकारी के जो परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो ये बात जान लें, शिक्षा से संबंधित जितने भी फैक्ट्स और प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन बने हैं उनको एक बार ज़रूर रिवाइज करके जाइएगा। जैसे कि ये प्रश्न जो है इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए कि शिक्षा का अधिकार किस मौलिक अधिकार अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, तो अनुच्छेद 21 के तहत। इसके अलावा शिक्षा के अधिकार से संबंधित संविधान संशोधन कौन सा है, उसका वर्षकाल कौन सा है, ये भी पता होना चाहिए। शिक्षा के अधिकार से संबंधित कौन सा आर्टिकल राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल है वो पता होना चाहिए, प्रश्न पूछ लेता है। इसके अलावा सूचना का अधिकार के ऊपर भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, कई बार रिपीट हुआ है। जैसे कि ये प्रश्न मैंने सूचना के अधिकार पर बनाया है। सूचना का अधिकार अनुच्छेद उन्नीस एक के तहत मौलिक अधिकार है, बिल्कुल सही बात है। सर्वप्रथम 1976 राजनारायण बनाम उत्तर प्रदेश मामले में उच्चतम न्यायालय ने इसे अनुच्छेद 19 के तहत एक मौलिक अधिकार घोषित किया था, बिल्कुल सही बात है। संसद द्वारा वर्ष 2005 में सूचना का अधिकार अधिनियम पारित किया गया। केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य आयुक्त की नियुक्ति संसद द्वारा की जाती है। यह स्टेटमेंट गलत है। केंद्रीय सूचना आयोग के जो मुख्य आयुक्त हैं उनकी नियुक्ति देश के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अभी हाल ही में केंद्रीय सूचना आयोग के नए आयुक्त जो हैं बनाए गए हैं। करंट अफेयर का क्वेश्चन है। केंद्रीय सतर्कता आयोग के नए आयुक्त कौन है, इन सभी के ऊपर जो है मैंने क्वेश्चन बनाया हुआ है, अच्छे से करके जाइएगा रिवाइज। तो यहाँ पर चारों स्टेटमेंट सही हैं। सूचना का अधिकार उन्नीस एक के तहत मौलिक अधिकार है। सर्वप्रथम मामला आया था राजनारायण बनाम उत्तर प्रदेश उन्नीस सौ छिहत्तर। आर ओ आर ओ का क्वेश्चन है, ये पूछा गया था कि किस वर्ष और किस व्यक्ति से संबंधित है सूचना का अधिकार। संसद द्वारा किस वर्ष सूचना का अधिकार पारित किया गया, सीधा सीधा वर्ष काल दे देगा 2004, 2005, 2007, इस तरीके से। अगर सीधा सीधा क्वेश्चन पूछना हुआ तो, तो सूचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ था सन 2005 में, याद रखना है आपको। केंद्रीय सूचना आयोग के मुख्य आयुक्त की नियुक्ति देश के राष्ट्रपति करते हैं। केंद्रीय सतर्कता आयोग की नियुक्ति देश के राष्ट्रपति करते हैं। निम्न में से कौन सरकारिया आयोग का सदस्य थे? UPPCS 2017 जीएस वन का क्वेश्चन है। सबसे पहले तो याद रखिएगा सरकारिया आयोग का गठन किया गया था 9 जून उन्नीस सौ तिरासी को। केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित सरकारिया आयोग है। कुल मिला के 23 के करीब आयोग हैं।
जिन पर प्रश्न UPPCS में अभी तक बन चुके हैं और उनको मैंने एक वीडियो में कवर किया था। कोशिश रहेगी कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं उस तरह के दे दूं ताकि रिवीजन हो जाए। UPPCS के मैंने करवा चुका हूं। फिलहाल यहाँ पे प्रश्न जरा ध्यान से देखिए, सरकारिया आयोग के सदस्य निम्न में से कौन थे? तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा option C doctor S R Sen. केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित था सरकारिया आयोग, 9 जून उन्नीस सौ तिरासी को गठित किया गया था। इसमें कुल मिला के तीन सदस्य थे, उन तीनों का नाम याद रखिएगा क्योंकि ये प्रश्न दो बार बन चुका है सरकारिया आयोग पर। जस्टिस आर एस सरकारिया जो कि अध्यक्ष थे, दूसरे मेंबर थे Shri B Sivaraman, doctor S R Sen. इन तीन व्यक्तियों का नाम जरूर याद रखें। भारतीय संघीय व्यवस्था किस राष्ट्र की संघीय व्यवस्था से मेल खाती है? Australia, Canada, Switzerland, America, Britain. संघीय व्यवस्था की बात हो रही है तो सही जवाब है कनाडा, ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अंतिम प्रश्न है ये आज के वीडियो का, निम्नलिखित में से कौन अंतर्राज्यीय परिषद के गठन करने के लिए अधिकृत है संविधान के द्वारा? UPPCS 2017 का ही प्रश्न है ये। अंतर्राज्यीय परिषद के गठन से संबंधित प्राधिकार किसको प्राप्त है? तो देश के राष्ट्रपति को, ऑप्शन ए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कुछ वीडियोस के लिंक और साथ ही साथ प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डाल रहा हूं, एक बार ज़रूर विजिट करिएगा और क्वेश्चंस को रिवाइज करिएगा। जैसे कि पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित क्वेश्चंस मैं डालूंगा। इसके अलावा POLITY के जितने भी, अ, वीडियोस मैंने पूर्व में बनाया है उन सभी वीडियोस को एक स्पेशल POLITY सेक्शन के तहत मैं डालने जा रहा हूं। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूं, वहां से विजिट करके आप सीधा जो है POLITY के प्लेलिस्ट से जुड़ जाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।